यस, कुछ ऐसे क्वेश्चंस हम करते हैं जिसमें अक्सर आपको बहुत कंफ्यूजन होता है या बहुत टाइम लगता है। जैसे मैंने एक जेई एडवांस का ये क्वेश्चन लिखा हुआ है। इस तरह के क्वेश्चंस में कई बार हम बहुत ज्यादा टाइम लगा देते हैं। मैं आपको ऐसे कुछ क्वेश्चंस के इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस होंगे जो हर टॉपिक्स के वो डिस्कस करूंगा और जिस ढंग से इसका सॉल्यूशन दूंगा, अगर आपने एक बार इसको कंसेप्ट बिल्ड कर लिया तो आप बहुत मिनिमम टाइम में इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि क्या इसका लॉजिक है, कैसे करना चाहिए। जैसे ये क्वेश्चन ध्यान से देखिए क्या है, sigma k equal to one to thirteen one upon sine pi by four plus k minus one sine into pi by six into sine pi by four plus k pi by six. अब ध्यान दें न्यूमरेटर में वन है। इस तरह के क्वेश्चंस की अप्रोच कैसे डेवलप करना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब समेशन लगा है, समेशन मतलब है एडिशन। अगर समेशन लगा है तो समेशन का मतलब है एडिशन। अगर मैं इसमें डायरेक्टली वन रख दूं, टू रख दूं, थ्री रख दूं तो ये बहुत लंबा चला जाएगा। जैसे ही ऐसा क्वेश्चन आए एग्जाम में तो सबसे पहले समझ जाइए कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई ट्रिक या लॉजिक जरूर लगेगा। होता यह है कि कई बार हम इन चीजों को गैस नहीं कर पाते या समझ नहीं पाते। मैं आपको इसको बहुत सिंपल तरीके से सॉल्यूशन बताऊंगा और एक बार आपको सॉल्यूशन समझ में आएगा तो उसके बाद आप इसको स्पीड में भी कर सकते हैं। पर पहले इसका बेसिक कंसेप्ट समझिए कि अगर कभी ऐसा लिखा होता, मान लो थोड़ी देर के लिए k equal to one to thirteen, एक छोटा सा क्वेश्चन से बता रहा हूं कि sine k by three into sine कुछ, तो आप जब वन रखते तो ऐसा लिखते हैं वन बाय थ्री फिर प्लस फिर प्लस। अगर ऐसा करते तो क्या होता, ये ऑब्वियसली नहीं होता। तो इस तरह के क्वेश्चन जब भी एग्जाम में आते हैं तो इसमें एक खास बात होती है कि अक्सर कई बार <coughs> समेशन के टर्म में कई बार टर्म कैंसिल होते जाते हैं। तो जैसे मैं एक आपसे क्वेश्चन देता हूं, मैं मान लो एक इस तरह की सीरीज दूं, one upon one two plus one upon two three plus one upon three four up to one upon n into n plus one, मैं बोलूं इसका एडिशन करो। अब आप में से कोई उलझ भी सकता है और कोई एक, एक सेकंड में कर सकता है। कैसे कि ये प्रोडक्ट फॉर्म में था, आपने इसे कुछ ब्रेक कर लिया लाइक this. आपने देखो इसका वन का डिफरेंस है तो ऐसे ब्रेक किया, one by two minus one by three plus one by three minus one by four up to one by n minus one upon n plus one, ये ब्रेक करा। अब फायदा ये देखो, ये इससे कैंसिल, ये इससे कैंसिल, हर टर्म कैंसिल होता जाएगा। एक ये वन को और एक इसको कैंसिल करने वाला कोई नहीं है। आपने इसका एलसीएम लिया तो ये मिल गया n upon n plus one. इसका मतलब यहां पर एक चीज समझने की हुई कि आपने जो समेशन फॉर्म में था, अब इसी को अगर मैं समेशन फॉर्म में लिखना चाहूं तो ऐसा लिख सकता था r equal to one to n one upon r into r plus one.
यही है। अब देखो आर की जगह वन रखा तो वन टू, टू रखा तो टू थ्री, एन रखा तो एन प्लस। अब अगर ये क्वेश्चन ऐसा लिखा देखो और फिर आपसे वो कुछ पूछें तो आपको कंफ्यूजन हो सकता है, पर आपने इसको सम डिफरेंस में बनाते ही इजीली सॉल्व कर लिया। इस सेम थिंग कि अगर इसको भी किसी तरीके से ऐसा कर लिया जाए तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, यस और नो, क्योंकि इस फॉर्म में अगर हम ओपन करेंगे तो बढ़ता जाएगा, तो हमें इसको शॉर्ट करना चाहिए। तो एक बेसिक, एक डिफरेंट एग्जांपल से इस क्वेश्चन की आपकी अप्रोच डेवलप कर रहा हूं। तो अब ये आपने लिखा, अब देखो क्या होगा, समझना। अब क्या होगा कि इसी क्वेश्चन को अगर हम समझे, जैसे अगर कभी आपके पास नीचे ऐसा लिखा है, मान लो वन अपॉन, मान लो ऐसा लिखा है sine A into sine B, अगर ऊपर मेरे पास मान लो साइन ए माइनस बी या साइन ए प्लस बी का कोई फॉर्मूला यूज करूं तो क्या होता, देखो sine A cos B minus cos A sine B, yes और no, upon sine A into sine B. इस तरह के और भी क्वेश्चन बताता हूं अभी आपको। अब आपने सेपरेटली डिवाइड किया, ये कैंसिल, ये हो गया cot B minus of cot sine B से साइन बी कॉट ए। अब एक बात सोचो कि ये cot B minus cot A हो गया, अगर कुछ ऐसा बन जाए तो हर टर्म कैंसिल होते जाएंगे, केवल कौन सा बचेगा, फर्स्ट एंड लास्ट। अब ये कैसे पता चलेगा, तो ध्यान दो यहां पर ए और बी था, मैंने इनका डिफरेंस को यूज किया, तो क्या यहां पर इसे मैं थोड़ी देर के लिए अगर ए मान लूं और उसे थोड़ी देर के लिए बी मान लूं तो क्या होगा वो हम देख लेते हैं। क्या सेपरेट कर सकते हैं किसी को भी है, मान लो आपने इसे ए माना तो इसे बी मान लीजिए, ओके, इसे ए माना तो इसे बी मान लीजिए, इतना बड़ा लिखना भी नहीं पड़ेगा बार बार। तो अगर आपने इसे ए और बी माना तो आप मुझे बताइए कि ए माइनस बी क्या होगा। आपने किसे ए बोला बेटा? क्वेश्चन को सिंपल करना आना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है जब किसी क्वेश्चन को देखो, ऐसे तीन चार क्वेश्चन कर लिए तो अब आपके एग्जाम में किसी भी तरह का डेटा चेंज हो जाए आप बहुत क्विकली कर सकते हैं। तो आप मुझे बताइए कि आपने इसे मान लो थोड़ी देर के लिए ए बोला और इसे बी बोला, बी क्या है पाई बाई फोर प्लस, ध्यान देना k pi by six minus pi by six, ऐसे ही है ना, इसका ब्रेक कर दिया मैंने। अब मैं बोलूं कि ए माइनस बी क्या होगा, तो आप सीधा सीधा बोलते pi by six, yes और नो। देखिए जब आप इसको इससे सेपरेट करेंगे, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इसलिए मैंने उसे ए मान लिया। तो अगर मैं इस क्वेश्चन को थोड़ी देर के लिए ये मान सकता हूं, आगे के लिए देखिए आपके लिए कितना सिंपल होगा करना, वन टू थर्टीन छोड़ दो, वन अपॉन ये साइन ए है और ये साइन बी है, और A minus B equal to है पाई बाई सिक्स। मतलब मैं एक काम इसमें कर सकता था कि sine pi by six का मल्टीप्लाई और साइन पाई बाई सिक्स का डिवाइड, ऐसा बाहर लिख दिया क्योंकि ये कांस्टेंट है तो हमें इसके लिए समेशन यूज नहीं करना, थोड़ा ध्यान दीजिएगा बेटा। और साइन पाई बाई सिक्स को मैं चाहूं तो ऐसा भी लिख सकता था ए माइनस बी। अच्छा, साइन पाई बाई सिक्स की वैल्यू वन बाई टू होती तो एक तरह से ये two times of summation k equal to one to thirteen sine A minus B upon sine A sine B हो गया। इतना बड़ा लिखोगे कंफ्यूज होगे, उलझ जाओगे, छोटा सा लिख लो ना, बाद में कर लेंगे। अब जब आप इसको करेंगे सॉल्व तो ये कुछ ऐसा मिला k equal to one to thirteen sine A से sine A cancel, cot B minus cot A, जो अभी मैंने बताया था, राइट। यानी आपने टफेस्ट क्वेश्चन को सिंपल बना लिया। तो cot B minus cot A, अब ए और बी हम डाल देते हैं, हमें अपने आप ही कंक्लूजन मिल जाएगा, क्योंकि ए और बी तो कुछ था नहीं, ये ए था और ये बी था। तो एक तरह से आपको मिला टू टाइम्स ऑफ, ध्यान दीजिएगा, two times of summation k equal to one to thirteen, यहां कितना भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कॉट बी, बी कितना बेटा, बी है pi by four plus k pi by six, या ऐसा ही लिख दो जैसा लिखा था, क्या k minus one into pi by six minus of cot, ध्यान दीजिएगा, pi by four plus k pi by six. Yes और नो, ये आपने लिख दिया। अब ये थोड़ा सा रफ कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। अब क्या होगा बेटा, अब ये लिखने के बाद आप मुझे बताइए, आपने वन रखा, टू रखा, थ्री रखा, तो क्या होगा? जब आप वन रखेंगे तो एक तरह से आपको मिला पाई बाई फोर, वन से वन जीरो, ये कॉट पाई बाई फोर ही मिलेगा, minus cot pi by four plus pi by six, yes और नो, एक ब्रैकेट क्लोज्ड। फिर जब आपने टू रखा तो क्या हुआ होगा, देखो जरा ध्यान से, cot pi by four, two minus one pi by six minus of, देखो ये से कैंसिल, बस यही एक कंसेप्ट, इतना लिखना नहीं था, आपने एक बार कंसेप्ट बिल्ड कर लिया, आगे के लिए आपका काम खत्म हो गया। अब बोलो क्या हुआ, माइनस ऑफ कॉट, एक बार लिख लेते हैं, टू रखा था तो pi by four plus two pi by six, ऐसे चलता जाएगा। और सबसे आखिरी में मुझे यहां पर थर्टीन रखना है, तो यहां मिलेगा cot pi by four plus twelve pi by six minus of cot, इसमें रखिए pi by four plus thirteen pi by six. अब एक चीज आपको समझ में आ रही है कि इसका सेकंड टर्म इसके फर्स्ट टर्म से कैंसिल हुआ, यानी मेरे पास लास्ट के ये दो टर्म बच जाएंगे।
मतलब बेसिकली सब कैंसिल होने के बाद क्या मिला, कॉट पाई बाई फोर, जिसकी वैल्यू आप चाहो तो वन लिख सकते हो, वन माइनस, अब इनको भी चाहो तो ऐड कर सकते हो, कितना एंगल है पहले लिख देते हैं समझाने के लिए, cot pi by four plus thirteen pi by six, yes और नो, यानी आप ऐसा बोल सकते हैं two into one minus cot, LCM आ गया ट्वेल्व, तो ये हो गया थ्री प्लस ट्वेंटी सिक्स, यानी twenty nine pi by twelve logically, yes और नो। अब इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे वो बता रहा हूं, पर पहले ये समझ में आया, यानी आपके क्वेश्चन की अप्रोच क्या है, सब कुछ इस बात पे डिपेंड करता है, ठीक है। इसके बाद ये शायद आपने नोट भी कर लिया होगा, तो मैं आपको ये बताता हूं कि अलग से मैं वैल्यू निकालना भी सिखा देता हूं, वो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब जैसे ये ट्वेंटी नाइन है तो आप क्या कर सकते हो, इसको डिवाइड कर सकते हो, टू टाइम डिवाइड हुआ तो ये हो गया ट्वेंटी फोर, यानी बेसिकली आप ऐसा लिख सकते थे cos two pi plus five pi by twelve. देखिए ये हो गया ट्वेंटी फोर, मैं पहले पूरा निकालना सिखाता हूं, फाइव पाई बाई ट्वेल्व, ठीक है। इसका मतलब लॉजिकली कॉट फाइव पाई बाई फोर बच, फाइव पाई बाई ट्वेल्व बचा। अच्छा, पाई बाई ट्वेल्व का मतलब होता है फिफ्टीन डिग्री और फाइव का मतलब सेवेंटी फाइव, यानी एक तरह से ये कॉट सेवेंटी फाइव है, या आप इसे टेन फिफ्टीन डिग्री भी बोल सकते हैं। टेन फिफ्टीन की वैल्यू नहीं है याद तो फोर्टी फाइव माइनस थर्टी से तुरंत निकाल सकते हो, one minus one by root three, one plus one by root three, finally root three minus one upon root three plus one. बस ये वैल्यू यहां रख दीजिए, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। यानी आपको क्या मिला, two times of one minus one minus cot, तो ये हो गया root three minus one upon root three plus one. Solve करिए तो ये हो गया root three plus one minus of root three plus of one upon root three plus one. Yes और नो। देखिए ये टू वन से वन कैंसिल, ये टू रूट थ्री हो गया। अब ये अगर टू रूट थ्री हो गया तो इसको रैशनलाइज कर देंगे हम, sorry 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 root three से रूट थ्री कैंसिल हो गया तो टू और टू हो गया four upon root three plus one. चाहो तो रैशनलाइज कर लो, four into root three minus one upon two, तो ये हो गया two times of root three minus one. यानी जो क्वेश्चन दिखने में आपको काफी लेंदी दिख रहा था या कंफ्यूजिंग दिख रहा था, उसको सिंपलेस्ट वे में कैसे बनाए। तो सिग्मा वाले जब भी क्वेश्चन आते हैं, समेशन वाले, तो उसके सॉल्व करने की अप्रोच कुछ आप इस ढंग से रखेंगे कि प्लस माइनस में सेपरेट हो जाए तो जल्दी सॉल्व होगा। इसी तरह का एक और क्वेश्चन करते हैं जो एग्जाम में आया हुआ है, पहले से आप नोट कर लीजिए।
यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अब जो मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन बताया था वो था जेई 2016 का। ओके, ये क्वेश्चन है जेई 2009 का एडवांस का, यानी मल्टीपल करेक्ट आंसर्स का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कितना सिमिलर है देखिए आप, आपको एक तो क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से समझना चाहिए कि क्या पैटर्न्स हैं, किस पैटर्न्स को डीप में समझें। जैसे यहां पर जब बच्चे पढ़ते हैं, जो मैं पढ़ाता हूं, उनको एक ही बात बोलता हूं कि आपको ये समझना है कि क्या चीजें कैसे लर्न करें। सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है पहले कंसेप्ट बिल्डिंग करना, ना कि ट्रिक्स पे भागना। कंसेप्ट बिल्डिंग होगी, ट्रिक्स ऐसे होगी जो आपको आपने सोचा भी नहीं होगा। अब देखिए इसको आप बहुत स्पीड में कर सकते हैं। सबसे पहले कि इसमें कॉसेक दिया था, पिछले में वन अपॉन साइन दिया था। क्या दिक्कत है, कॉसेक का मतलब ही वन अपॉन होता है, एक को ए एक को बी माना था। बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है, आप विद इन अ सेकेंड कर सकते हैं कि अगर मैं ए बोलूं theta plus m pi by four और बी को बोलूं थीटा प्लस, देखो m pi by four minus pi by four, तो ए माइनस बी करने पे मुझे पाई बाई फोर मिलता है। वहां पे पाई बाई सिक्स था बस, बाकी कोई चेंज नहीं है। यहां पर इक्वल टू दिया है, थोड़ा सा और अंतर है, क्योंकि आपने देखा जेई में क्या होता है, क्वेश्चंस रिपीट नहीं होते, तो कुछ ना कुछ वो पैटर्न में या डेटा में चेंज करते हैं। इक्वल टू दिया, वहां इक्वल टू पूछा था, वहां पर थीटा दिया था, याद हो पाई बाई सिक्स शायद था, और यहां पर थीटा पूछा गया है। अब अगर ध्यान दें तो ये पाई बाई फोर है ए माइनस बी। आप अब इस क्वेश्चन को सेकंडों में कर सकते हो, मैं स्टेप समझाने के लिए लिख रहा हूं, पर आप अगर लॉजिक से कर रहे हैं तो आपको ये समझ में आ गया होगा तुरंत ही कि ये लिखा आपने one two six one upon sine theta, अब मत लिखो वो ए और बी लिखो, तो sine A into sine B. आपको अपनी तरफ से एक मल्टीप्लाई करना पड़ा साइन पाई बाय फोर का, और साइन पाई बाय फोर का आपको डिवाइड भी करना पड़ा, right. Sine pi by four का आपने एक तरह से अंदर, अभी भूल जाओ इक्वल टू फोर रूट टू है, और साइन पाई बाय फोर का डिवाइड या साइन पाई बाय फोर वहां चला गया, ऐसा भी बोल सकते हैं, या इसके वन बाय रूट टू को यहां ले आओ तो वो साइन पाई बाय फोर हो जाएगा, क्योंकि भाई आप इसको अगर यहां लेके आ गए, ऐसा लिख दिया रूट टू, तो क्या दिक्कत है, वन बाय रूट टू को साइन पाई बाय फोर लिख सकते हो। यानी आपके हाथ में तीन चार तरीके हैं। तो मान लो मैं वहां से उठा के ले आया, तो मैं ऐसा भी लिख सकता था वन टू सिक्स बोलो sine pi by four upon sine A into sine B, yes और नो? भाई ये इक्वल टू अब फोर हो जाएगा, वहां वो रूट टू था, यहां आया one by root two sine pi by four, आपने ना मल्टीप्लाई किया ना डिवाइड किया, अब इक्वल टू फोर हो गया। अब आपको ये पता है कि अब आप इसको लिखने वाले हो साइन ए माइनस बी, क्योंकि sine A minus B equal to pi by four. अब आप इसको लिखने वाले हो वन टू सिक्स बोलो cot B minus cot A. ये हुआ पैटर्न, बिल्कुल सिमिलर पैटर्न पे क्वेश्चन था। क्या लिखा, cot B minus cot A. अब ये क्या हो गया, one two six cot B minus cot A, समझाने के लिए लिख रहा हूं, आप डायरेक्ट लिखें, बी की जगह लिखा theta plus m pi by four minus pi by four. आप क्या करोगे बता रहा हूं, माइनस एक ही जगह लगा, theta plus m pi by four. आपको पता है कि यहां का फर्स्ट और वहां का लास्ट ही बचने वाला है, तो यहां के फर्स्ट में वन रखिए और इक्वल टू फोर है, भूलना मत, सभी में इक्वल टू फोर है, कहीं नहीं लिखूं तो कंफ्यूज मत होना। तो आपने वन रखा जब, तो आपको मिला ये वन से ये कैंसिल, तो कॉट थीटा माइनस आपने जब रखा होगा सिक्स, तो सबसे आखिरी मिला जिसके लिए कुछ नहीं था, तो cot theta plus six pi by four, ये रिजल्ट मिला आपको। यस और नो, ये रिजल्ट आपको मिल गया। एक तरह से थ्री पाई बाई टू हो गया। Cot theta minus cot theta plus six times of, क्योंकि सिक्स दिया हुआ है, six times of pi by four. अब आपके हाथ में है, आपको रिजल्ट फोर देना, आप एंगल रख के भी देख सकते हैं। बाकी इसके बाद इसको स्पीड में बहुत जल्दी कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों टेन के टर्म में, मतलब आप इसे कॉट भी रख सकते हो, टेन भी रख सकते हो। पहले इतना नोट करो। अब क्या होगा बेटा, ये आपने नोट कर लिया होगा। अब आपको एक चीज दिख गई है कि ये सिक्स टाइम्स है, तो ऐसा लिखा हुआ बेटा, क्या देखिए, cot theta minus cot three by two pi plus theta, मतलब आप basically cot theta minus minus plus tan theta लिख सकते हो। और ये सब इक्वल टू फोर चल रहा है, this equal to four. Tan theta plus cot theta equal to, कई बार लिखवा चुका हूं, two upon sine two theta, यानी ये मिल गया two upon sine two theta equal to four, या, या sine two theta equal to one by two, yes और नो। अब एक बात याद रखिए, वन बाई टू कहां कहां होता है, वन बाई टू होता है pi by six, five pi by six. अगर देखें फाइव पाई बाई सिक्स नहीं होगा क्योंकि यहां ये दिया है, पर टू भी लिख दिया है, अगर टू लिख दूंगा तो ऑब्वियसली ये, अ, पाई तक चला जाएगा, यस और नो। तो इसमें टू का डिवाइड कर दीजिए, तो टू का डिवाइड किया तो pi by twelve, five pi by twelve, यानी मल्टीपल करेक्ट आंसर का क्वेश्चन था, तो ये दोनों इसके करेक्ट आंसर थे। पैटर्न्स को समझना है, क्वेश्चन टफ नहीं होते हैं जेई में। सबसे पहली बेसिक बात याद रखिए, आज impetus gurukul से ढेरों ऑनलाइन बच्चे पढ़ रहे हैं, स्पेशली जो कहीं कहीं ज्वाइन किए हो वो भी, क्योंकि मैथ्स में पहले तो दिमाग से निकाल दो, टफ क्वेश्चन आते हैं, कंसेप्चुअल और लॉजिकल क्वेश्चंस आते हैं, और वो कंसेप्ट बिल्ड करना है आपको। नोट कर लीजिए क्वेश्चंस को।